नमस्कार दोस्तों, Pathshala चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो उन बच्चे लोगों के लिए, दोस्तों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है जो बच्चे बिहार बोर्ड का 2022 में एग्जाम देने जा रहे हैं। उनके लिए हम कुछ प्लानिंग किए हैं। तो ये है हमारा कुछ प्लानिंग छोटा सा। तो बहुत ही ध्यान से आपको समझना है कि हम लोग किस तरह से प्लानिंग कर रहे हैं और किस तरह से हम लोग को पढ़ना है और एग्जाम में अच्छा नंबर लेकर के आना है, ठीक है। तो देखिए बच्चों, हम लोग जानते हैं कि बिहार बोर्ड में दो सेक्शन होता है, पहला Objective और दूसरा हमारा Subjective, ठीक है। तो जो हम लोग एनसीईआरटी पढ़ते हैं, एनसीईआरटी दो तरह का होता है, जानते ही हैं। पहला हमारा टेक्स्ट बुक है पार्ट वन पार्ट टू, और दूसरा है हमारा एग्जाम्पलर, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे जो है एग्जाम्पलर नहीं पढ़ते हैं, जानते भी नहीं है कि एग्जाम्पलर क्या होता है। तो चलिए कोई बात नहीं, एनसीईआरटी अगर आप पढ़ते हैं तो एग्जाम्पलर का जो भी क्वेश्चन है वो भी आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो बात रहा कि भाई Objective क्वेश्चन क्या है, कैसे होगा, तो हम आपको बता दें ज़्यादा लोड लेने का जरूरत नहीं है, ठीक है। पूरे दुनिया का सबसे आसान बोर्ड बिहार बोर्ड है। पहले थोड़ा सा हार्ड हुआ करता था, ठीक है, फिर कुछ कारणवश आसान पे आसान, आसान पे आसान होते जा रहा है। पहले 40 Objective दिया जाता था, फिर उसके बाद 50, फिर उसके बाद 60, उसमें भी तरह तरह का आपका आ गया कि भाई आपको 60 दिया जा रहा है तो उसमें से 85 बनाइए, जरूरी नहीं है, ठीक है, चूज करिए अपने हिसाब से। फिर पिछले साल जो है 100 दे दिया गया कि भाई 100 को दे रहे हैं हम आपको, उसमें से मात्र 85 को आपको बनाना है। अब इतना आराम कौन देगा आपको, ठीक है। तो चलिए वो चीज़ को ध्यान में हम लोग रखेंगे। और हमारा जो Subjective है वो भी 50 नंबर का हमारा पूछेगा। तीन गो सेक्शन होता है, इसमें 50 गो हमको बना देना है, ठीक है, सही सही, तो हमको 50 गो नंबर मिल जाएगा। और बाकी इधर जो है ना 15 क्वेश्चन मिलेगा सेक्शन बी में, ठीक है, ये 2 नंबर का पूछेगा। और यहां पर 4 गो क्वेश्चन पूछेगा सेक्शन सी में 5 नंबर का, ठीक है। ये तो जानते ही होंगे, बहुत सारे बच्चे लोग जानते होंगे। चलिए तो कैसे पढ़ना है, देखिए हम लोग आज से प्लानिंग कर रहे हैं कि रोज रोज लाइव क्लास चलेगा, ठीक है। मान लीजिए एक दो दिन लाइव क्लास नहीं चला, लेकिन हम अपना पूरा प्रयास करेंगे कि रोज चले, ठीक है। तो बच्चों आप हमको कमेंट करके बताइएगा कि कौन सा टाइम बेस्ट रहेगा आपके लिए पढ़ने के लिए, ठीक है। कमेंट करके बताइए कि सुबह बढ़िया रहेगा और कितना बजे रहेगा, दिन में या फिर शाम में या फिर रात में। जब भी आप फ्री रहते हैं एकदम माइंड को फ्री करके अच्छे तरीके से पढ़िए, ठीक है। और एनसीईआरटी का जितना भी क्वेश्चन है उसको साथ में सॉल्व करते चलिए। और Objective कोई बड़ी चीज़ नहीं है, आपको अगर कॉन्सेप्ट मालूम है कि एक सवाल कैसे बनता है, कौन सा फार्मूला किस में लगता है, कैसे बनाना है, तो Objective कोई बड़ी चीज़ नहीं है। हम लोग बहुत सारा Objective सॉल्व करेंगे। तो देखिए, हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं मैट्रिसेस से, जो हमारा तीसरा चैप्टर है, आव्यूह, ठीक है। तो Hindi मीडियम के बच्चे हों, इंग्लिश मीडियम के बच्चे हों, कोई उतना मैटर नहीं रखता है ट्वेल्थ क्लास में, ठीक है। मैथ्स तो मैथ्स होता है, बस समझना रहता है, ठीक है। तो हम लोग इंग्लिश मीडियम में ही शुरू करेंगे। तो जो भी दिक्कत है ना, आप हमको कमेंट करके बताइए, उसको हम लोग सुनेंगे और यूज करेंगे, ठीक है, आपके लिए फायदा पहुंचाएंगे। चलिए, तो देखिए हमारा जो Objective क्वेश्चन है वहां से हम लोग शुरुआत करेंगे, क्योंकि ये आसान आसान क्वेश्चन होता है। फिर धीरे धीरे करके क्वेश्चन का लेवल इंक्रीज होते जाएगा, ठीक है। और जैसे ही हम लोग Objective कर लेंगे, मान लीजिए चैप्टर थ्री का Objective हम लोग कर लिए कंप्लीटेड, फिर उसके बाद हम लोग चैप्टर नंबर थ्री का ही Subjective करेंगे, ठीक है, <clears throat> दो नंबर वाला, समझ गए। और मान लीजिए कि चैप्टर थ्री में कोई ऐसा सवाल है जो कि बहुत बड़ा सवाल है, जो वाकई में डिजर्व करता है कि वो पांच नंबर का है, तो उसको भी सॉल्व किया जाएगा। इसी तरह से हमारा चलते जाएगा लगातार। जैसे हमारा पहला चैप्टर है तो उससे एकदम कंफर्म है कि पांच नंबर का कोई सवाल नहीं पूछेगा, इतना कंफर्म है, ठीक है, मान के चलिए। क्योंकि पुराना इतिहास को देखिएगा तो वहां से आपको पता चल जाएगा। देखिए, हम कोई ऐसा एक्सपर्ट नहीं है, हम लोग कोई भी देखता है कैसे, जब देखता है कि भाई पंद्रह साल बीस साल से वही क्वेश्चन बार बार दोहे दोहरा रहा है दोहरा रहा है, तो इससे पता चलता है कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो Objective क्वेश्चन जो भी हम बताएंगे आपको, या फिर Subjective क्वेश्चन का हम लोग प्रैक्टिस रेगुलर बेसिस पर करेंगे, वो हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का ही करेंगे, ठीक है। पहले शुरुआत में बेसिक चीज बताएंगे, फिर उसके बाद हम लोग पढ़ते चले जाएंगे पढ़ते चले जाएंगे, उसमें बहुत ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन होगा, वहाँ पर हम मार्क करके आपको समझा देंगे। तो यही आपको इन्फॉर्मेशन देना था कि जो भी बच्चे जुड़ना चाहते हैं लाइव कल से शुरू हो रहा है, आठ हम आज कितना तारीख है, आठ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। और कल से हम लोग शुरुआत करेंगे। और कमेंट करके फटाक से बताइए, और जो भी बच्चे पढ़ना चाहते हैं एकदम वाकई में, ठीक है, सीरियसली होकर के, उनको आप शेयर करिए, सब्सक्राइब करवाइए उनसे। देखिए, हम सब्सक्राइब करने के लिए हम बोलते नहीं हैं, ठीक है, लेकिन करवाइए अगर देश को मजबूत करना है तो। ज़्यादा तो अब मोटिवेशन का ज्ञान नहीं देंगे, अंदर से मोटिवेशन आना चाहिए, ठीक है। आदमी हर कोई जो भी मोटिवेशन ज्ञान भी देता है ना, वो भी कभी ना कभी एक दिन परेशान होता ही है। तो इंसान है, उतार चढ़ाव आते रहता है दिमाग में। तो चलिए फिर मिल के पढ़ते हैं और अच्छा नंबर लाते हैं और देश तरक्की करते हैं, ठीक है।